आज की सबसे बड़ी खबर है, सुप्रीम कोर्ट ने sbi को कहा है कि 24 घंटे के अंदर इलेक्ट्रल बॉन्ड की जानकारी दीजिए, नहीं तो आप पर अवमानना का केस चलेगा। और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद 15 मार्च तक इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर यह जानकारी टंग जाएगी कि 2018 से 2024 तक, पीछे का छोड़िए, 2018 से 2024 तक 16,500 करोड़ का चंदा जो राजनीतिक दलों को मिला है, जिसमें बीजेपी को सबसे ज़्यादा लगभग 600 करोड़ का चंदा मिला है, वो किसने दिया और किस किस धन्ना सेठ ने सारा चंदा दिया। और उससे भी बड़ी ये खबर है कि सवाल है कि दलित पिछड़े आदिवासियों को चंदा क्यों नहीं मिलता है और क्या बीएसपी सुप्रीमो मायावती इंडिया गठबंधन में आ सकती है। मैं नहीं कह रहा हूं, महान दल के जो नेता हैं, जो अभी सपा के साथ गठबंधन में हैं, तो ये महान दल के नेता हैं और इन्होंने कहा है कि अभी भी बड़ा कोई खुलासा हो सकता है और बीएसपी सुप्रीमो आ सकती है इंडिया गठबंधन में, जबकि उन्होंने कई बार साफ किया है कि वो गठबंधन में नहीं जाएंगी। अखिलेश यादव को लगभग ज्ञान हो गया है, अब वो, अ, यादव, पाल, जमाली जैसे लोगों को विधान पार्षद बना रहे हैं, तो सोशल जस्टिस उनको अब धीरे-धीरे समझ में आने लगा है। लेकिन सवाल है कि जब सत्ता चली जाती है तब बहुजन समाज के नेताओं को सोशल जस्टिस समझ में आता है। वही सुधीर चौधरी की गिरफ्तारी नहीं होगी, एससी एसटी एक्ट में उन पर एफआईआर दर्ज हुआ था। झारखंड के मुख्यमंत्री को जिस तरह से उन्होंने ह्यूमिलिएट किया था, उस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। जीएन साईं बाबा, जिनको जेल में रखा गया था, उन पर खबर है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उनका जो, उनकी जो रिहाई है वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छी है। सरकार, महाराष्ट्र सरकार गई थी, महाराष्ट्र के हाई कोर्ट ने उनको बरी कर दिया था नागपुर बेंच ने, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट गई थी महाराष्ट्र सरकार, महा-, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उनकी रिहाई बिल्कुल ठीक है। सुधीर चौधरी की गिरफ्तारी पर रोक लग गई है। एससी एसटी एक्ट में मुकदमा दर्ज हुआ था। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जिस दिन अरेस्ट किया गया था उस दिन, अ, सुधीर चौधरी ने जाति सूचक शब्द बोले थे, जिसके बाद एससी एसटी एक्ट में केस दर्ज हुआ था। आपको बता दें, Hemant Soren schedule tribe community से आते हैं। 15 मार्च शाम 5 बजे वेबसाइट चुनाव आयोग खुलने जा रहा है देश का सबसे बड़ा स्कैम। ये लाइन है पुण्य प्रसून वाजपेयी की, क्या आप इससे सहमत हैं, असहमत हैं? वही कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी भी आज कुछ बड़ा अनाउंसमेंट करने वाले, तो रवीश कुमार ट्वीट कर रहे हैं कि शायद हेडलाइन मैनेजमेंट होगा ताकि ये खबर न चल पाए। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं, लेकिन सोचिए मीडिया कैसे झूठ फैलाती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ देश के धन्ना सेठ ही दलित पिछड़े बीएसपी, आरजेडी, सपा, बसपा को चंदा नहीं देते हैं, इस देश की मीडिया भी झूठ फैलाती है। ये रामजी गौतम है, बीएसपी के सांसद हैं, राज्यसभा सांसद हैं। इन्होंने एक खबर को शेयर किया है, यूट्यूब पर टाइटल दिया गया है कि मायावती अमित शाह से मिली हैं।
और अंदर खबर है कि किस तरह से महाराष्ट्र में जो एनडीए का गठबंधन है उसकी खबर है। तो सोचिए किस तरह से ये लोग व्यूज के लिए झूठ बोलते हैं, झूठ फैलाते हैं और दूसरे दलों के नेताओं को बदनाम करते हैं। तो सोचिए इस देश की पूरी मनुवादी मीडिया का ये चरित्र है। लोग कह रहे हैं कि इस पर केस दर्ज होना चाहिए। तो आज तक के खबर को शेयर किया है रामजी, राजेंद्र, रामजी गौतम ने कि किस तरह से उसमें टाइटल लगाया गया है कि मायावती ने अमित शाह से मुलाकात की है, अंदर खबर कुछ और है। तो इस तरह के भी झूठ फैलाए जाते हैं ताकि व्यूज आए। भाजपा सांसद के संविधान बदलने वाले बयान पर नरेंद्र मोदी की चुप्पी खतरनाक है। अब चुनाव दो विचारधाराओं के बीच है, संविधान या संविधान, सामाजिक न्याय या शोषण, धर्मनिरपेक्षता या सांप्रदायिकता, नागरिक अधिकार या बेबस जनता। सोचिए, एक बात तो है कि बीजेपी ने 10 साल में ही कांग्रेस को सोशल जस्टिस सिखा दिया और इस देश के बहुजनों को भी एकजुट कर दिया है। आ, किसान जो है 14 तारीख को फिर से दिल्ली की तरफ मोर-, मोर्चा निकालेंगे। ये चढ़ूनी है जिन्होंने कहा है कि एसकेएम के जो लोग हैं उन्होंने जो कहा है, तो ये भी बड़ी खबर है। चाहता हूं कि कोई खबर आपसे छूट ना पाए। तो सोचिए, भाजपा सांसद का बयान, उन्हें 400 सीट संविधान बदलने के लिए चाहिए। नरेंद्र मोदी और संघ परिवार के छिपे हुए मंसूबों को सार्वजनिक ऐलान है। आज खड़गे ने भी इसको लेकर प्लान किया। इसका मतलब राहुल गांधी को अब लग गया है कि उनको दलित पिछड़े आदिवासी ही वोट करेंगे, लेकिन सवाल है कि टिकट अभी भी वो नहीं दे रहे हैं। pmmodi का संसदीय क्षेत्र वाराणसी में सीवर का पानी सुबह सड़क पर बह रहा था, समस्या का हल नहीं हुआ तो पब्लिक ने दोनों पार्षद को रस्सी से बांध दिया। ये भी सोशल मीडिया पर खबर है। सोचिए इस तरह से पब्लिक परेशान हो रही है और इस तरह से कानून हाथ में ले रही है। और एक और बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है। ये तस्वीर आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, वीडियो नहीं दिखा सकता हूँ। किस तरह से ये मणिपुर के शख्स हैं, इन्होंने एक मेडल जीतने के बाद, एक प्रतियोगिता जीतने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अपील की कि आप हमारे राज्य में जाइए, वो राज्य एक साल से हिंसा का शिकार है। और मालेगांव ट्रायल में बीजेपी सांसद प्रज्ञा ठाकुर के खिलाफ वारंट जारी, कोर्ट ने दिया 20 मार्च तक पेश होने का निर्देश। प्रज्ञा ठाकुर जो है दो बार सांसद रह चुकी हैं, अब इस बार उनका टिकट कट गया है। उन्होंने बीजेपी के विधायक का जाकर शराब के दुकान के ताले तोड़ रही थी, अब उनको कोर्ट में ट्रायल भेजा जा रहा है। पहले वो आरोपी थी, उनका दो बार सांसद रही, अब तो टिकट कट गया है। और ईडी रेड ज्वाइन एनडीए, दो खबरें मोहम्मद जुबैर जो ऑल्ट न्यूज के संस्थापक उन्होंने शेयर किया है। एक शिवसेना के नेता किस तरह से सोचिए, जैसी ईडी की रेड पड़ी उसके बाद उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर लिया। टीएमसी के नेता तपस रॉय ने बीजेपी ज्वाइन कर लिया। तो ये भी सोशल मीडिया पर लोग कहते हैं कि जैसे ही ईडी की रेड पड़ती है लोग बीजेपी में चले जाते हैं। क्या आपको लगता है ये ठीक है? और संदेश खाली की सीबीआई जांच नहीं रुकेगी, सुप्रीम कोर्ट से ममता सरकार को झटका। कोर्ट ने कहा 7 फरवरी को एफआईआर दर्ज होने के बाद भी आरोपी गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने ममता बनर्जी पर भी डंडा चलाया। सोचिए ममता बनर्जी ने जो टिकट बांटा है उस टिकट में देखिएगा, सुधीर चौधरी को बड़ी राहत मिली है, एससी एसटी एक्ट में उनकी गिरफ्तारी पर रोक लग गई है। और सतीश प्रकाश पूछ रहे हैं कि क्या इलेक्ट्रल बॉन्ड का जो चंदा है, जो कंपनियां घाटे में थी वो भी चंदा दे रही, तो क्या इसकी जांच कौन करेगा? और आज की सबसे बड़ी खबर, लोग संदेश जता रहे हैं कि जो बड़ी खबर आई है उसको ढकने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जो हैं आज कोई बड़ा अनाउंसमेंट करने वाले हैं। लोग कह रहे हैं सीए नहीं कर सकते हैं। और सोचिए बीजेपी के लिए स्थिति बहुत अच्छी नहीं दिख रही है। महाराजगंज के सिसवा विधानसभा के निचलौल एक महाविद्यालय में भाजपा विधायक के पहुंचते ही क्षेत्र के लोगों ने अखिलेश यादव का नारा लगाया। इससे पहले एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें गिरिराज सिंह जो झटका मटन वाले के स्पॉन्सर हैं, प्रचारक हैं, उनका विरोध हुआ। उसके बाद यूपी में ही विरोध हुआ। तो जनता जो है सत्ता से सवाल पूछ रही है, जो हुआ है कुछ सोच समझ कर ही हुआ होगा। सोचिए, है दो पत्रकार हैं, प्रभाकर कुमार मिश्रा और अनीश सिंह, ये दोनों सवाल पूछ रहे हैं कि कुछ वैकेंसी आई थी बिहार में, उसमें अनरिजर्व के लिए कोई सीट नहीं है। सोचिए, अनरिजर्व के लिए सीट नहीं है, जबकि उसमें आर्थिक रूप से गरीब लोगों के लिए सीट है। इन दोनों पत्रकारों ने इसको लेकर मोर्चा खोल दिया। तो सोचिए, सवर्ण समाज के पत्रकार हैं, उनको पता नहीं है कि वहाँ पैंसठ परसेंट रिजर्वेशन हो गया है, लेकिन इस देश में रोज़ हजारों वैकेंसी आती है, उसमें general, S C, S T, O B C के सीट नहीं रहती है। अगर दिलीप मंडल ना हो और कुछ मंडल आर्मी जैसे लोग ना हो, बहुजन समाज के कुछ social media पर लिखने वाले लोग ना हो, तो आपको पता भी नहीं चलेगा। सोचिए, जो समाज राजनीतिक, सामाजिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से अवेयर है, वो अपने हक अधिकार पाता है। मोदी जी का परिवार के कुछ सदस्य sbi के अंदर बैठे हुए हैं। परिवार, प्रधानमंत्री कहते हैं कि देश हमारा परिवार है, इसको लेकर लोग तंज कर रहे हैं। तो इलेक्ट्रल बॉन्ड को सरकार पर फंस गया। नौ लाख चौंसठ हजार पद इस देश में सरकारी नौकरियों के खाली हैं। कांग्रेस ने वादा किया है कि हम सरकार में आएंगे तो तीस लाख नौकरियां देंगे, जिसमें ये नौकरी भी भरेंगे। और मुझे गिरफ्तार क्यों किया गया, मेरा जुर्म क्या है? मनोज मीना को अब रिहा कर दिया गया है। वो लगातार जो फर्जीवाड़ा होता है राजस्थान में उसके खिलाफ कैंपेन चलाते हैं। और मोदी एंड सोचिए, ये bad loan saga, banks write off चौदह दशमलव five six lakh crore NPA in the last nine financial year. चौदह लाख करोड़ रुपए एनपीए है कंपनियों के। सोचिए, ओपी राजभर मंत्री बन गए हैं, वो कह रहे थे कि हमारी बहुत चलती है, लेकिन दिन दहाड़े सुभाषपा की नेता नंदिनी राजभर का घर में घुसकर हत्या कर दी गई है। ये बीजेपी से दुखद खबर है, संत कबीर नगर की खबर है। तो सोचिए किस तरह से यूपी में नेताओं की हत्या हो रही है। और इलेक्ट्रल बॉन्ड भारत इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला साबित होने जा रहा है, ये भी बड़ी खबर है। और मणिपुर में मिक्स आर्ट मार्शल आर्ट खिलाड़ी चुआंगरेज कोरेन के पीड़ा को महसूस कीजिए। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री जी, हमारा राज्य जल रहा है, प्लीज़ हमारे राज्य में आइए और हमारे लोगों को बचाइए। तो मणिपुर को लेकर और पैंतालीस केंद्रीय विश्वविद्यालय में सात फीसदी एस सी, एक फीसदी एस टी और छः फीसदी ओबीसी के प्रोफेसर थे। पचहत्तर फीसदी एस सी, सतासी फीसदी एस टी और तिरासी फीसदी ओबीसी प्रोफेसर की सीटें खाली रह गई।
जबकि यह सामान्य श्रेणी में सिर्फ 45 परसेंट थी। तो सोचिए, जब बहुजन समाज के लोग पढ़ने लिखने लगे तो not found suitable था पहले, और अब एडहॉक आ गया, एडहॉक के बाद अब नौकरी भी नहीं मिले। मोदी जी आप एक बार मणिपुर आ जाइए, भावुक अपील करते करते रो पड़ा एमएमए फाइटर। लोकसभा चुनाव से पहले इलेक्ट्रोल बॉन्ड की लिस्ट बढ़ाएगी पॉलिटिकल पार्टियों की मुश्किलें, sbi खोलेगा पूरा कच्चा चिट्ठा, अब देना पड़ेगा उनको। उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में बड़ा हादसा हुआ और मालदा में ईवीएम के खिलाफ बामन मिश्राम ने एक बड़ा आंदोलन मीटिंग की है, वहाँ भी लोग काफ़ी संख्या में जमा हुए हैं। तो ये आज की तमाम बड़ी खबरें हैं जो social media पर वायरल है। जाति जनगणना का अभाव देश के हर संसाधनों पर मुट्ठी भर शोषक लोग बहुजन के हक में शोषण कर रहे हैं, इसका उदाहरण समझिए। इस समय आईआईटी खड़गपुर में कुल सात सौ बयालीस फैकल्टी हैं, जिसमें मात्र पाँच परसेंट ओबीसी, दो परसेंट एस सी और तीन point zero three percent S T है, मतलब दो एस टी के हैं, चालीस ओबीसी हैं और एस सी के सत्रह हैं। लेकिन सवाल है कि जो लोग हैं ना, वो भी मुंह में ताला लगा के बैठे हुए हैं। और कहाँ ना लोग कह रहे थे कि स्विस बैंक का संपत्ति लाएंगे, स्टेट बैंक का चंदा का भी जो है रिजल्ट नहीं दे रहे। और 400 लेकर संविधान बदलेंगे, ये बात बीजेपी ने कहा है। रतन दिलीप मंडल का कहना है कि कोई संविधान नहीं बदल पाएगा, एक एससी एसटी एक्ट में बदलाव करने की कोशिश की थी, जनता ने करारा जवाब दिया है, जनता को जागरूक रहना पड़ेगा। और जनता की जागरूकता की वजह से ही नीट नीट में आपको रिजर्वेशन मिला। और देखिए किस तरह की फेक न्यूज़ चलाई जा रही है बीएसपी को कमज़ोर करने के लिए। इंडिया टुडे हेडलाइन को कुछ और, अंदर कुछ और। Mayawati meets Amit Shah at his residence, BJP. सोचिए किस तरह से इस तरह की खबरें झूठ परोसी जा रही है, उनके खुद सांसद ने इसका जो है वो बायकॉट किया है। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो social media पर वायरल है। महान दल के नेता कह रहे हैं कि मायावती आ सकती है indiagathbandhan में, वो खंडन कर रही हैं। तो ये सबसे बड़ी खबर है। और 15 मार्च को 5 बजे बड़ा खुलासा होने वाला है। और क्या प्रधानमंत्री हेडलाइन डिरेल करना चाहते हैं, जिस तरह से रवीश ने आरोप लगाया है? आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। लेकिन सोचिए, एक भी सवर्ण समाज का पत्रकार दलित पिछड़े आदिवासी के संवैधानिक हकों की बात नहीं करता है। और बिहार में एक वैकेंसी आई जिसमें अनरिजर्व को सीट नहीं है, तो तमाम सवर्ण समाज के पत्रकार उस खबर को दिखा रहे। इसलिए जिस समाज में बहुजन समाज के अगर आप लोग हैं, आप जिस भी समाज के अपने संवैधानिक अधिकारों, अपने समाज के अधिकारों को उठाते रहिए। देश का हक हित और समाज का हित आए तो देश का हित चुनिए, लेकिन जब अपना हित और समाज का हित आए तो समाज का हित चुनिए। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।